Hello to everyone, आज से हम स्टार्ट करेंगे geography के लेक्चर्स को। अब जैसा कि हम जानते हैं geography भी दो टाइप की होती है, एक वर्ल्ड geography जो कि अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, और उसके बाद होती है geography बेस्ड ऑन कंट्री। जैसे क्योंकि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो, तो हम लोग कौन सी geography पढ़ेंगे, indian geography. तो हम लोग का जो सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है वो है indian geography की। अब इस सीरीज़ की नीड क्यों है, क्योंकि देखो यूट्यूब पर तो ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस इसके ऊपर बनी हुई हैं, बट देखा क्या जा रहा है कि देखो जैसे ही ट्रेंड बदलता जा रहा है, अ, एग्जाम्स का, तो उसमें कुछ टॉपिक्स जो हैं वो ऐड ऑन होते जा रहे हैं, हो रहे हैं क्योंकि ना, क्योंकि कहीं ना कहीं करंट अफेयर से रिलेट करके भी पूछा जाता है। तो इसलिए इसकी नीड है कि आप लोग फिर से वीडियोस को देखें। कौन सी वीडियोस? वो वीडियोस जो स्पेशली गवर्नमेंटल एग्जाम के लिए बनाई जा रही हैं, ठीक, चाहे वो indian geography हो, चाहे वो हिस्ट्री हो। हिस्ट्री में तो खैर इतना चेंजमेंट नहीं होता क्योंकि इतने जल्दी इसमें करंट ऐड नहीं होते हैं। और जैसे हो गया पॉलिटिकल साइंस हो, पॉलिटिकल साइंस का, अ, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो, इसमें तो करंट अफेयर बहुत ही पूछा जाता है। फिर इकोनॉमिक्स हो, इसमें करंट अफेयर बहुत पूछा जाता है, है ना। तो इस टाइप के जो टॉपिक्स होते हैं जो, अ, साल दर साल चेंज होते रहते हैं, उनको नए सिरे से पढ़ने की नीड होती रहती है। अब geography में क्या है, जैसे मान लो एट्टी परसेंट तो वही सेम रहेगा, बट ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट जो पोर्शन है वो चेंज होता रहेगा, है ना। और जानते हैं हम लोग करंट अफेयर से रिलेट पूछता है, कोई भी अगर कंट्री है, कोई भी जगह अगर करंट में रही है तो उससे रिलेट करके क्वेश्चन पूछ लेगा, तो इसलिए इसकी नीड है। बाकी बहुत से बच्चे जो NCERT नहीं पढ़ पाते हैं पूरी ढंग से, या यूँ कहें एनालाइज करके नहीं पढ़ पाते हैं, उनके लिए बहुत यूज़फुल होगी। और कुछ स्टैंडर्ड बुक्स, ये तो नहीं कहेंगे कि स्टैंडर्ड बुक्स को पढ़ लोगे आप तो मतलब ये वीडियो देख लोगे तो वो भी क्लियर हो जाएगा, या I S I P S की बुक पढ़ने की कोई नीड नहीं होगी, ऐसे बकवास दावे करना इसमें है ना। बहुत से यूट्यूबर्स देखे होंगे अपने आप यूट्यूब पर यहाँ पर थंबनेल लगा देंगे कि इसको पढ़ने के बाद किसी बुक की, किसी बुक को पढ़ने की नीड नहीं है, तो ऐसा सब बकवास हम लोग नहीं देखेंगे। हाँ, ये कह सकते हैं कि ये जो लेक्चर देखोगे इससे तुम स्टैंडर्ड बुक यानी जो I S I P S level की जो बुक्स हैं उनको पढ़ने के लिए आप कैपेबल तो हो जाओगे। मतलब इसमें हम लोग इस सीरीज़ में इतना पढ़ लेंगे, इतना पढ़ लेंगे कि वो जो स्टैंडर्ड बुक है वो आप आसानी से समझ सकते हो। सेम ऐसा हम कह रहे हैं कि आपको हम इतनी अच्छी मैथ पढ़ा देंगे कि आप बीटेक करने में घबराओगे नहीं। सेम वही ये टॉपिक्स इतने अच्छे समझा देंगे कि जो स्टैंडर्ड बुक्स होंगी I S I P S level की वो समझने में आपको दिक्कत नहीं होगी, है ना। लेकिन ये नहीं कहेंगे कि आपको I S I P S के बराबर का पढ़ा देंगे, ऐसा दावा करना बेकार है। तो अब टाइम वेस्ट किए बिना हम लोग चालू करते हैं अपना लेक्चर। तो पहला चैप्टर सबको पता होगा, नहीं पता हो तो इसको लिखते भी रहना, चैप्टर वाइज भी लिखते रहना। एक काम क्या करना, जब नोट्स बनाओ तो जितने भी टॉपिक्स होते आ रहे उसको भी लिखते रहना, है ना। मतलब जैसे पहला टॉपिक्स कौन सा है, भारत का विस्तार। ऐसे क्या होगा, जब टॉपिक वाइज लिखते रहोगे तो उससे तुम्हें ये क्लियर होगा कि अभी हमने कितना पढ़ा है, कितना बाकी है, और इसके अंदर के जो सब टॉपिक्स हैं वो भी लिख सकते हो।
तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहला चैप्टर जिसका नाम होगा भारत का विस्तार, यानी इंट्रोडक्शन टू इंडिया। ये है अपना भारत, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ समझ लो, यहाँ पर क्या होता है, देखो मान लो ये अर्थ है अपनी, ठीक, ये अर्थ है। अब जानते हो सबसे ज़्यादा रूल किसने किया था? रूल किया था, मतलब ऐसे तो बहुत डायनेस्टी आई, बट वो रूल वो रूल जिस टाइम पे साइंस अपने एपेक्स पे था, यानी पीक पर था, उस टाइम पे वो डायनेस्टी चल रही थी। डायनेस्टी नहीं कह सकते, एम्पायर कह सकते, वो था ब्रिटिश, है ना। तो ये मान लो बीच में ब्रिटिश है, यानी ब्रिटेन है, ये है तुम्हारा ब्रिटिश एम्पायर। अब ये बता क्यों रहे हैं, देखो इसने डिसाइड किया कि मेरे जो ईस्ट में होगा, ईस्ट हम जानते हैं यहाँ पर होता है, ये रहा ईस्ट, इसके जितने भी ईस्ट हैं तो इसको बोलेंगे ईस्टर्न रीजन। ईस्टर्न का मतलब क्या हो गया? पूर्व, यानी पूर्वी रीजन मतलब क्षेत्र। यानी ब्रिटेन ने अपने आप को एक चेक पॉइंट माना, अपने आप को एक ऐसी लाइन मानी जिसके ईस्ट में जो होगा वो ईस्टर्न कंट्री होंगे, ईस्टर्न कंट्री, और जो वेस्ट में होंगे वो हो जाएंगे वेस्टर्न कंट्री, वेस्टर्न कंट्री, ठीक। हिंदी में क्या बोलेंगे? पश्चिमी क्षेत्र। दूसरी चीज़ क्या देखो, इसने इसी बेस पर डायरेक्शन को भी क्रिएट किया, मतलब यहाँ पर जितना भी पोर्शन होगा वह ईस्ट कहलाएगा, और जितना भी यहाँ ऑफकोर्स यहाँ पर वेस्ट होगा, है ना, यहाँ पर ईस्ट और वेस्ट। फिर बहुत बाद में, बहुत बाद में हम लोगों ने क्रिएट किया अंडरस्टैंडिंग के लिए एक लाइन जिसको बोलते हैं ज़ीरो डिग्री लाइन, इसको ही बोलते हैं हम लोग इक्वेटर। किसी भी पॉइंट geography को पढ़ने से पहले हम लोग को ये पढ़ना पड़ता है, इसको बोलते हैं इक्वेटर, और हिंदी में बोलते हैं इसको भूमध्य रेखा, ठीक। हिंदी में एक और नाम है इसका जिसको हम लोग बोलते हैं विषुवतीय रेखा, विषुवतीय रेखा, ठीक। भूमध्य का मतलब देखो ये भू को मध्य कर रही है, मतलब भू को मध्य से काटने वाली जो रेखा होती है उसको भूमध्य रेखा कहते हैं, ठीक। अब मतलब क्या देखो, फिर से देखो, ये है ब्रिटेन, ये रहा ब्रिटेन, और इसने अपने से होते हुए एक लाइन खींची और इसने कहा कि मेरे ईस्ट में जो होगा वो ईस्ट कहलाएगा, जो मेरे वेस्ट में होगा वेस्ट कहलाएगा। इसी वजह से हम लोग ईस्ट इधर साइड मानते हैं, क्योंकि आपके भी मन में कहीं ना कहीं सवाल आया होगा कि पृथ्वी तो अपनी गोल है पूरी या स्फेरिकल फॉर्म में है, तो ये ईस्ट और वेस्ट कैसे हो गया। तो जब ये क्रिएट किया जा रहा था तो उस टाइम पे सबसे एपेक्स पर जो एम्पायर थी वो थी ब्रिटिश। तो उसने अपने हिसाब से डिसाइड कर लिया कि मेरे जो ईस्ट में होगा वो ईस्ट कहलाएगा, मेरे वेस्ट में है जो वेस्ट कहलाएगा। फिर नॉर्थ साउथ में कोई मसला ही नहीं है, क्योंकि ज़ीरो डिग्री के ऊपर जो होगा वो हो जाएगा नॉर्थ, है ना। मतलब देखो यहाँ पर ये जो पोर्शन है ये ऊपर है, ज़ीरो से ऊपर है, तो इसको क्या बोल दोगे नॉर्थ, और जो नीचे है वो क्या हो जाएगा साउथ, ठीक। ये पूरी कहानी हुई। अब इसको बताने का मतलब क्या था, देखो इसको नोट डाउन करते रहना, बाकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। अब देखो मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि ऊपर वाले स्फेयर को हम यहाँ पर फिर से बना देते हैं। ऊपर वाले स्फेयर को बोलोगे नॉर्थ स्फेयर। नॉर्थ स्फेयर मतलब नॉर्थ का मतलब हो गया उत्तरी, स्फेयर का मतलब हो गया गोलार्ध। इसके बाद नीचे वाले पोर्शन को क्या बोलोगे, अब नीचे का मतलब हो गया साउथ, तो हो गया साउथ स्फेयर। साउथ का मतलब दक्षिणी और स्फेयर का मतलब हो गया गोलार्ध। ठीक, अब मेन चीज़ क्या आती है समझाने की, ये देखो अपना जो इंडिया है वो यहाँ पर है, ठीक, मतलब नॉर्थ स्फेयर में। यानी कहने का मतलब है कि अगर उसको ऊपर नीचे का मतलब हो गया नॉर्थ साउथ में, ऊपर नीचे का मतलब ये देखो, अगर इसको ऊपर से कंसीडर करोगे तब भी ये नॉर्थ स्फेयर में ही आएगा, यानी उत्तरी गोलार्ध में आएगा। और जब यहाँ पर इसका दक्षिण देखोगे, भारत का दक्षिण, तब भी देखो किसमें, नॉर्थ, नॉर्थ स्फेयर में, ठीक। मतलब ऊपर वाला पोर्शन देखो यहाँ पर यही लिखा है, देखो ऊपर वाले पोर्शन में भी हमने नॉर्थ लिखा हुआ है और नीचे वाला पोर्शन भी नॉर्थ लिखा हुआ है। अब बहुत से बच्चे ये कहेंगे ये तो नीचे है, साउथ है, तो यहाँ पे साउथ लिखना चाहिए था। नहीं, डायरेक्शन नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पर डायरेक्शन नहीं पढ़ रहे, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग स्फेयर पढ़ रहे हैं। देखो ये पोर्शन भी ऊपर वाले में ना, ये देखो ये पूरा का पूरा, ये देखो ये पूरा क्या है, ये पूरा नॉर्थ स्फेयर है। तो देखो इसका ऊपरी छोर भी नॉर्थ में और नीचे का छोर भी नॉर्थ में। हालांकि डायरेक्शन की बात करें तो इंडिया में ये तो साउथ कहलाएगा, बट अगर हम गोलार्ध की बात करें, स्फेयर की बात करें तो ये नॉर्थ में ही होगा। क्लियर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दूसरी चीज़ क्या हो गई, जैसा कि देखो यहाँ पर इंडिया था अपना, अब देखो ये था ऊपर, देखो ध्यान से, ये देखो बीच में हम लोग ने ये चेक पॉइंट बनाया जो ब्रिटिश ने बनाया था। अब दोनों ही केस में देखो इंडिया ऑफकोर्स किसमें है, ईस्ट में है, ये देखो ईस्ट में, इसीलिए देखो इसका ये पोर्शन भी ईस्ट में रखे, रखा जाएगा और ये वाला पोर्शन भी ईस्ट में रखा जाएगा, ठीक। मतलब इसका ईस्टर्न पार्ट तो ईस्ट में है ही, और इसका वेस्टर्न पार्ट, वेस्टर्न पार्ट इसका भारत का, भारत का जो पश्चिमी भाग होगा वो क्या होगा, ईस्ट में। समझाने का मतलब क्या हुआ, देखो डायरेक्शन ध्यान रखना, हमेशा डायरेक्शन ऐसे बनाते हैं, चाहे तुम मैथ पढ़ लो, फिजिक्स पढ़ लो या geography पढ़ लो, हमेशा डायरेक्शन ऐसे बनती है। यहाँ होगा पूरब, ये होगा पश्चिम, ये होगा उत्तर और ये होगा दक्षिण, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, ठीक। अब ये भारत का तो पश्चिम है, ये पोर्शन भारत का तो पश्चिम है, लेकिन अगर जो गोलार्ध की बात की जाए तो वो देखो ईस्ट में आ रहा है। क्यों ईस्ट में? क्योंकि ब्रिटेन के ईस्ट में है ना। यानी कहने का मतलब है अगर मान लो इंडिया यहाँ पर बीच में होता, यहाँ पर मान लो ये इंडिया बीच में होता ऐसे, ठीक। अब स्फेयर की बात की जाए तो क्या करते हैं, देखो ब्रिटेन से ये वाला कोना जो है ब्रिटेन से ईस्ट में, तो इसको ईस्ट लिख देते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर ईस्ट लिख देते हैं, ठीक, हालांकि लिखा हुआ है। और ये वाला पोर्शन ब्रिटेन के वेस्ट में है तो यहाँ पर वेस्ट लिख देते हैं, ये बात समझानी है। लेकिन देखो दोनों में, दोनों ही किसमें क्या है, वो ब्रिटेन के ईस्ट में है, इसलिए यहाँ पर ईस्ट लिखा जा रहा है। तो यानी यहाँ पर हम लोग ने दो चीज़ समझी कि एक स्फेयर में सिचुएट होना, स्फेयर में सिचुएशन, दूसरी इसकी डायरेक्शन की सिचुएशन। तो डायरेक्शन के हिसाब से तो जाहिर सी बात है वेस्ट ही बोलेंगे हम लोग, है ना। लेकिन जब लिखा जाएगा, उसका जियोग्राफिकल इंडिकेशन दिया जाएगा, यानी गोलार्ध की बात की जाएगी, तब वो ईस्ट ही रहेगा। तो उम्मीद है ये समझ में आया होगा। एक बार मैं फिर से समझ लो, ये है अपनी दुनिया, ये है बीच में ब्रिटेन, और ये है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। अब इसके साइड में क्या होगा, ईस्ट, मतलब इसके ईस्ट में, क्योंकि ब्रिटेन है यहाँ पर, इसके यहाँ पर होगा वेस्ट, और ये क्योंकि ये गोला ऊपर है तो ये हो जाएगा नॉर्थ और ये हो जाएगा साउथ। अपना इंडिया इधर है, ठीक। तो जब नॉर्थ में है ही तो यहाँ पर भी नॉर्थ होगा, यहाँ पर भी नॉर्थ होगा। अब ये ईस्ट में है तो यहाँ पर भी ईस्ट होगा, यहाँ पर भी ईस्ट होगा। ये नॉर्थ, नॉर्थ, ईस्ट और ईस्ट, ये मतलब हुआ। ये किसकी बात हो रही है, ये अकॉर्डिंग टू स्फेयर बात हो रही है, ठीक, मतलब गोलार्ध के अनुसार, गोलार्ध के अनुसार। तो उम्मीद है समझ में आएगा। इसको बस इतना ही टाइम देना है, ज़्यादा इतना टाइम नहीं देना है। ना समझ में आया हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। अब बात करते हैं हम लोग चैप्टर की। तो भारत के विस्तार में सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, ये देखो, ये आता है भारत का उत्तरी छोर, ठीक, क्योंकि देखो ऊपर है ना, ऊपर का मतलब उत्तर होता है। तो यहाँ से अब देखना चालू कर दो अपना भारत का जो, अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर, एक और चीज़, जो विषुवत रेखा के पैरेलल जाती लाइन यानी समांतर ऐसे, इसको बोलते हैं अक्षांशी अक्षांशी रेखा, अक्षांशी रेखा, ठीक, मतलब जो पड़ी रहती है, मतलब ज़मीन में जो पड़ी रहती है ऐसी मान लो, है ना, तो वो होती है अक्षांशी। और जो सीधे सीधे होती है, नहीं खड़ी खड़ी लाइन होती है, उसको क्या बोलते हैं, देशांतरी रेखाएं। क्या बोलते हैं उसको, देशांतरी रेखाएं, ठीक। तो इसको बोलते हैं हम लोग यहाँ से लेके यहाँ तक जैसे देशांतरी विस्तार, और यहाँ से लेके यहाँ तक क्या बोल देंगे, अक्षांशी विस्तार। मतलब खड़ी खड़ी लाइन के बीच में जो डिस्टेंस बोलेंगे हम लोग बोलते हैं अक्षांशी विस्तार, और जो खड़ी खड़ी लाइन है उसके बीच में बोल देते हैं हम लोग देशांतरी विस्तार। अक्षांशी में पड़ी पड़ी ऐसी लाइन हॉरिजॉन्टल जिसको कहते हो, और जो खड़ी खड़ी नहीं वर्टिकल उसको बोलेंगे देशांतरी विस्तार। तो देखो अब ये मान लो इंडिया है ना, कुछ इस तरीके से होगा, ऐसे लाइन जा रही होंगी बहुत सारी, ठीक। तो ये क्या है, पड़ी पड़ी लाइन है, मतलब क्या है, हॉरिजॉन्टल है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, हॉरिजॉन्टल को बोलते हैं अक्षांशी विस्तार। तो ये होगा अक्षांशी विस्तार। ये सब टर्म आपको सीखने होंगे। तो अगर बात करें हम लोग अक्षांशी विस्तार की, तो यहाँ पे लिखेंगे अब भारत का अक्षांशीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, ये देखो नीचे से करेंगे, नीचे से स्टार्ट होता है ना जीरो से, जीरो के बाद क्या है eight sorry eight degree four minute, क्या होगा एट डिग्री, देखो ये डिग्री होता है, उसके बाद जो डैश लगता है इसको मिनट बोलते हैं, ठीक। इससे छोटा सेकंड भी होता है, जैसे क्लॉक में होता है ना पूरा कि पहले आर होगा फिर मिनट होगा फिर सेकंड होगा, सेम इसमें भी डिग्री होती है, मिनट होगा सेकंड होगा, मतलब वहाँ पे आर और यहाँ पे डिग्री है बस। कहाँ तक है thirty seven degree six minute, thirty seven degree six minute. उसके बाद क्या बताया था अभी, ये भी नॉर्थ में है, ये भी नॉर्थ है, नॉर्थ क्या स्फेयर में, ये भी नॉर्थ स्फेयर में और ये भी नॉर्थ स्फेयर में। ये हो गया आपका अक्षांशीय विस्तार, ठीक। उसके बाद आते हैं देशांतरी, ये देखो फिर बना देते हैं यहाँ पर कि देशांतरी कैसे होगा, ऐसे होगा, है ना, वर्टिकल लाइंस ऐसे होगा। तो भारत का ये वनडे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसे, भारत का देशांतरी विस्तार कहाँ से कहाँ तक हुआ, यहाँ देखो 58 डिग्री 7 मिनट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट तक। अब ये कहाँ पर है, ईस्टर्न साइड पर, तो यहाँ पे ईस्ट लिख दोगे, ठीक। ये क्वेश्चन आपके बन गए। फिर अच्छा, कभी-कभी इसके एक्सट्रीम पॉइंट भी पूछे जाते हैं। एक्सट्रीम मतलब जिसको दूरस्थ बोलते हैं, मतलब सबसे ज़्यादा पूरा, सबसे पूर्वी स्थान कौन सा है, सबसे पश्चिमी स्थान कौन सा है, उत्तरी कौन सा, दक्षिणी कौन सा है, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन बनने वाला है, क्योंकि अभी तक जितने भी तुम लोग बुक पढ़ोगे उसमें जो लिखा होगा अब वो बदल चुका है। क्यों बदल चुका है उसका रीज़न देखो। अभी तक हम लोग क्या पढ़ते थे सबसे, देखो ये पूर्वी है ना, तो पूर्व ये होगा पूर्वी स्थान, ठीक। यहाँ पे लिख लेना सर्वाधिक पूर्वी। पूर्वी क्या था, उसका नाम था इंदिरा कोल। क्या नाम था, इंदिरा कोल। पूछा जाएगा भारत का सबसे पूर्वी स्थान कौन सा है, तो हो जाएगा इंदिरा कोल, ठीक। जो कि पड़ता कहाँ पर है, ऑफकोर्स देखो तुम लोग को पता होगा कि 2019 में इसको यूटी कर दिया गया है, यानी ये जम्मू कश्मीर अलग हो गया है और ये लद्दाख अलग हो गया है। तो ऑफकोर्स ये कहाँ पर पड़ेगा, लद्दाख में। यहाँ पर लिखूँ ये कहाँ पड़ेगा, लद्दाख में। लेकिन अगर ये पूछा जाए, अब देखो यहाँ पर करंट अफेयर का क्वेश्चन, अच्छा आप लोग कमेंट करके बताओ अभी लद्दाख में क्या हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक धरना प्रदर्शन हो रहा है, अभी कुछ डिमांड चल रही है, और डिमांड का लीडर कौन है, मतलब इस आंदोलन या डिमांड जो चल रही है, क्या कह सकते हो उसको, एक, एक अनशन चल रहा है, उसका नेता कौन है यहाँ पर, ठीक। बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी, उसके उसके ऊपर एक मूवी भी बनी हुई है, तो आप लोग कमेंट करके बताओ यहाँ पर क्या हो रहा है। खैर तो लद्दाख हो गया, लेकिन ये क्या है तुम लोग को पता होगा, ये यूटी है। यूटी क्या होता है, केंद्र शासित राज्य, यानी जो डायरेक्टली केंद्र गवर्न करती है, और यहाँ पर कोई सीएम नहीं होता है।
जब तक कि सरकार ना चाहे। तो ये यूटी हो गया। लेकिन अगर ये क्वेश्चन पूछे कि भारत का पूर्वी स्थान राज्य के अनुसार, अब राज्य तो लद्दाख है नहीं, लद-, यहाँ पर राज्य कौन सा होगा, यहाँ पर पड़ता है हिमाचल प्रदेश, एच पी, ठीक। मतलब ये यूटी के हिसाब से पूर्वी स्थान है, बट राज्य के हिसाब से यू, राज्य के हिसाब से पूर्वी स्थान कौन सा होगा, ये होता है यहाँ पर एक इलाका पड़ता है कांगला। क्या पड़ता है, कांगला। स्पेशली कांगला एक पास है, पास भी पढ़ेंगे हम लोग। पास का मतलब होता है दर्रा, दो पहाड़ों के बीच में या एक पहाड़ के बीच में जो रास्ता काटी जाती है इधर से उधर जाने के लिए, उसको दर्रा बोलते हैं, ठीक। ये कांगला दर्रा है। ये कौन सी घाटी में पड़ता है, मियार घाटी के पास। और मियार घाटी क्योंकि फेमस है इसलिए बता रहे कि ये क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। मियार है ना, माँ, यहाँ माँ बना हुआ है, तो मियार घाटी के पास पड़ता है। तो ये हो गया। देखो इस तरीके से बता रहे कि ये जो कुछ करंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए हम लोग को अपडेट होते, अपडेट होकर थोड़ा पढ़ना पड़ता है, ठीक। तो दो पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो गए। अब बात करते हैं नीचे सबसे पश्चिमी क्षेत्र की। ये है eight degree four minute north पर। ये कौन सा इलाका पड़ता है, ये तो सबको पता होगा, ये, ये इलाका पड़ेगा कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, ठीक। और देखो ध्यान से देखो, कन्याकुमारी कहाँ पड़ता है, केरल में। कहाँ पर पड़ता है, केरल में। बट केरल एक राज्य है, ठीक। मतलब राज्य के हिसाब से देखा जाए पश्चिमी इलाका कौन सा पड़ेगा, कन्याकुमारी। लेकिन इससे भी एक पश्चिम इलाका आता है, पश्चिमी इलाका आता है नीचे यानी वेस्ट में, वो है ये पॉइंट, ठीक। अब ये क्या है, क्यों अलग है, क्योंकि ये केंद्र प्रशासित, केंद्र शासित या केंद्र प्रशासित राज्य के अधीन आता है, जिसको बोलते हैं हम लोग अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब इस इलाके का नाम क्या है, इस इलाके का नाम हो जाता है दक्षिणी इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट। हालांकि इंदिरा पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है। देखो यहाँ पर भी दो क्वेश्चन, एक राज्य के हिसाब से और एक केंद्र शासित राज्य के हिसाब से। राज्य के हिसाब से सबसे पश्चिमी पॉइंट कौन सा होगा, कन्याकुमारी, और केंद्र शासित राज्य के हिसाब से सबसे दक्षिणी पॉइंट कौन सा होगा, इंदिरा पॉइंट, ठीक। इसी को लेकर बहुत चर्चा में रहा था इंदिरा पॉइंट। जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी, तो इसके अच्छे खासे द्वीप डूब गए थे। द्वीप क्या कह सकते हैं, इसकी अच्छी खासी बाउंड्री डूब चुकी है, है ना। तो ये कंसर्न बना हुआ है गवर्नमेंट के लिए अपनी, ये डूबता जा रहा है। और ये पड़ता कहाँ पे, अंडमान निकोबार, स्पेशली निकोबार द्वीप समूह में आता है। तो ये यहाँ पर दो क्वेश्चन हो गए। अब फिर हम देखते हैं पूर्वी साइड पर, सबसे पूर्वी इलाका कौन सा पड़ता है, 97 डिग्री 25 मिनट पर, ठीक। यहाँ पर देखो कौन सा इलाका पड़ता है, ये वही जगह है जहाँ पर सबसे पहले इंडिया में सूरज उदय होता है, यानी सूरज निकलता है। सनराइज सबसे पहले कहाँ पर होता है, यहीं पर। इसको बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश। ये राज, ये राज पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, एपी। अभी कौन सा इलाका पड़ता है यहाँ पर, इसमें एक गांव पड़ता है किबिथू गांव, बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है, किबिथू गांव, ठीक।
जिला की बात की जाए, अंजाब इतना खैर ज़िले नहीं पूछे जाते हैं, ज़िले वेले तभी पूछे जाते हैं जब बहुत ही मतलब बहुत ही यहाँ करंट में रहा होगा। जैसे मणिपुर का हिंसा चल रही थी, हिंसा चल रही थी, वहाँ से रिलेटेड जिला भी पूछ सकता है, नेशनल पार्क पूछ सकता है, कौन सी नदी है इंपॉर्टेंट वो पूछ सकता है, वहाँ का कल्चर पूछ सकता है, तो इस तब ये सब पूछे जाते हैं। लेकिन किबिथू गाँव क्या है, एकदम फेमस है, फैक्चुअल है, स्टैटिक पे आता है, है ना, मतलब ये बदलेगा नहीं कभी, तो ये सेम रहेगा। तो अजनाब जिला आता है, तो ये हो गया अरुणाचल प्रदेश में, क्लियर हो गया। ये कहाँ पर पड़ता है, ninety ninety seven degree twenty five minute पर। अब आते हैं सबसे पश्चिमी इलाके पर। तो पश्चिमी इलाके में कौन सा आता है, यहाँ पर लिखेंगे हम लोग गुहर मोती, गुहर मोती ग्राम या गांव, ये भी एक गांव है, ठीक। ये कहाँ पर पड़ता है, ये कच्छ में पड़ता है, और हम जानते हैं कच्छ कहाँ पड़ता है, ये पड़ता है गुजरात में, ठीक। अब कच्छ क्यों लिखा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें भी आता है कि कच्छ जो है अपने भारत का सबसे बड़ा जिला है, सबसे बड़ा जिला है, ठीक। देखो इस वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमने कलेक्ट की है, तो इसको बार बार ज़रूर देखना, ताकि जितनी भी इन्फॉर्मेशन, देखो जैसे कच्छ है, कच्छ के बारे में डिटेल हो गई है ना, गुजरात में पड़ता है, तो इसलिए वीडियो को बार बार देखना ताकि जितने भी अदर जो इन्फॉर्मेशन तुम्हारी कलेक्ट हो रही है वो भी तुम्हें याद होती रहे। तो ये क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उसी से रिलेटेड हम लोग इसको कवर कर रहे हैं। अब आती है बात, इसका विस्तार डिस्टेंस में पूछता है कभी कभी, ठीक। देखो ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये देखो उत्तर है, ये उत्तर है, दक्षिण है, ठीक। यहाँ पर हमने लिख दिया है उत्तर से दक्षिण देखा जाए विस्तार कितना है, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। यहाँ पर शायद लिखा होगा कहीं, अभी नहीं लिखा है, चलो खैर ऐसे लिख लो। उत्तर से दक्षिण कितना हो जाएगा, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। पूरब से पश्चिम देखी जाए बात, पूरब से पश्चिम की जाए बात तो हो जाएगा दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। पीछे लिखा है, थोड़ा वाइट हो गया है, दिख नहीं रहा होगा, तो यहाँ पर लिख दिया फिर से, है ना। क्या हो गया, ये मान लो अपना इंडिया है, ये मान लो अपना इंडिया है, मान लो बस ये हो गया तुम्हारा two nine three three kilometre, और ऊपर से नीचे बात की जाए ये हो जाएगा three two one four kilometre. तो साफ साफ पता चल रहा है कि उत्तर से दक्षिण की तरफ ज़्यादा इसकी डिस्टेंस है एज़ कंपेयर टू पूरब से पश्चिम, जो कि है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक। ये पूछा जाता है, ये पूछा जाता है। अब यहाँ पर चालू करते हैं हम लोग जो पीडीएफ में लिखे आए हैं। लिखा भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार लगभग तीस डिग्री है। मतलब तीस डिग्री का मतलब कि अगर आप कन्याकुमारी से, यहाँ पर एक मिनट को हाईलाइट कर लेते हैं, यहाँ से कन्याकुमारी से सीधा चलोगे यहाँ पर पूर्वी इलाके इंदिरा कोल तक, तो आपको पूरे लगभग कितना डिग्री चलना पड़ेगा, लगभग की बात हो रही है, लगभग की थर्टी डिग्री। सेम ऐसे ही जब आप पश्चिम से पूरब की तरफ चलोगे तब भी आपको लगभग थर्टी डिग्री विस्तार को कवर करना पड़ेगा, ठीक, एक्सटेंशन को कवर करना पड़ेगा। यानी कहने मतलब लगभग है, लेकिन और डीप नॉलेज ली जाए तो हम लोग को पता चलता है कि उत्तर से दक्षिण ज़्यादा लंबा है और पूरब से पश्चिम कम लंबा है, ठीक। पूरब से पश्चिम के बीच में दो घंटे का फ़र्क हो जाता है, क्योंकि देशांतरी विस्तार ये है ना, ऐसे ऐसे देशांतरी विस्तार है। अभी देशांतरी विस्तार में टाइम का क्या रोल है ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे। इतना समझ लो कि अरुणाचल प्रदेश में अगर चार बज रहा होगा तो ये गुजरात में दो घंटे आगे रहता है, यानी यहाँ पर अभी छः बजे होंगे। हाँ, तभी देखो चार बजे सूरज उदय होता तो यहाँ पर चार बजे सूरज उग जाएगा और यहाँ पर उनके घड़ी के हिसाब से छः। तो ये टाइम डिफरेंस ना हो इसलिए हम लोग ने यहाँ पर एक मानक रेखा प्रोड्यूस की है, बनाई है, खींची है, जो कि प्रयागराज यानी इलाहाबाद से होकर जाती है, ठीक। इलाहाबाद में मतलब आ, क्या कहते हैं, बुक्स में इलाहाबाद लिखा हुआ है, लेकिन अब क्योंकि उसका नाम बदल गया प्रयागराज, तो यहाँ पर प्रयागराज होगा। खैर इसको हम लोग अभी देखेंगे। तो लिखा है भारत का अक्षांशीय, देखो यहाँ पर इंग्लिश में लिख दिया है लैटिट्यूडनल, और देशांतरी यानी लॉन्जिट्यूडनल विस्तार लगभग तीस डिग्री है। हालांकि उत्तर से दक्षिण तक जो अभी बताया कि दूरी पूरब से पश्चिम की दूरी से अधिक है। यहाँ पर देखो थोड़ी कैलकुलेशन की समझाने के लिए, यहाँ समझ लो एक डिग्री में साठ मिनट होते हैं, ठीक। अब तुम लोग अगर मैथ में पढ़े हुए होगे तो इस पर पता है हम लोग को कि सारी यूनिट्स को अगर डिफरेंस निकालना हो या इसको सॉल्व करना तो सारी यूनिट्स को एक करना पड़ता है। यानी अगर पूरी यूनिट में किलोमीटर है तो किलोमीटर करना होगा, मीटर है तो मीटर करना होगा, सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर करना होगा। ये नहीं कि एक किलोमीटर में एक सेंटीमीटर में, तो ऐसे आंसर कभी नहीं आता है। तो देखो यहाँ पर हमने विस्तार बहुत से बच्चे करते हैं ना, इसलिए हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं कि इसको माइनस करके देख रहे हैं, ये पे कुछ इतना आ रहा है और यहाँ पे कुछ इतना आ रहा है, तो इसके हिसाब से थोड़ा उल्टा हो रहा है। उल्टा का मतलब हम लोग को पता है कि उत्तर से दक्षिण की जो दूरी होती है वो ज़्यादा है किसके कंपेयर में, पूरब से पश्चिम, लेकिन इसमें उल्टा आ रहा है, इसकी डिस्टेंस ज़्यादा आ रही है, इसकी कम। ऐसा इसलिए क्योंकि हमने इसमें कन्वर्जन नहीं किया है। फिर हमने क्या करा, नाइन्टी सेवन को किसमें कन्वर्ट कर दिया है, क्योंकि एक डिग्री में सिक्सटी मिनट है तो नाइन्टी सेवन डिग्री में कितने होंगे, सिक्सटी मिनट को मल्टीप्लाई नाइन्टी सेवन कर दो। तो ओवरऑल ये तो कैलकुलेशन सिंपल है, इसको कर दिया। अब इसको माइनस करके देखो ये आ रहा है सेवनटीन फिफ्टी एट, सेम इसमें भी किया तो देखो सेवनटीन फोर्टी टू। अब देखो करंट आ रहा है, करंट आने का मतलब है कि ये देखो ज़्यादा है और ये कम है, है ना। इसलिए कहा जाता है कि उत्तरी, उत्तर से दक्षिण की दूरी क्या है, ज़्यादा है। ये देखो उत्तर से दक्षिण की दूरी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब, ठीक। यहाँ पर लिख दिया हमने सत्रह सौ अट्ठावन मिनट बड़ा है सत्रह सौ बयालीस मिनट से, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ फैक्ट हैं वो देखते रहो, जो रिपीटेड क्वेश्चन रहते ही रहते हैं, मतलब हर क्वेश्चन, मतलब हर वन एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का क्षेत्रफल, जैसे भारत का क्षेत्रफल कितना आता है, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर। विश्व के क्षेत्रफल का कुल कितना है, टू पॉइंट फोर परसेंट। यानी अगर पूरा विश्व बना लेते हैं हम लोग, यानी पूरा विश्व अगर हम लोग बना लेते हैं और उसको मानते हैं हंड्रेड परसेंट, तो उसमें से पूरा दो परसेंट क्या निकलेगा, दो परसेंट क्या मतलब ढाई परसेंट लगभग मान लो क्या निकलेगा अपना इंडिया मान लेगा, ठीक। तो ये ध्यान रखना टू पॉइंट फोर परसेंट।
फिर आते हैं, अब क्योंकि क्षेत्रफल बड़ा है अच्छा खासा, तो किस नंबर पे आता है अपना भारत? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। किसके बाद? सबसे पहले पे आता है रशिया, ठीक, उसके बाद कनाडा, उसके बाद चाइना, देन यूएसए, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया। ये बताएंगे ऑस्ट्रेलिया एक द्वीप भी है, और सॉरी महाद्वीप भी है, एक देश भी आता है, वो अलग कंसेप्ट है उसका। तो ये होगा इंडिया, देखो इंडिया सातवें नंबर पे है, ठीक। उसके बाद भी देख लो अर्जेंटीना भी है, कजाकिस्तान है और अल्जीरिया है, ठीक। अब आप स्क्रीन पर मैप देख रहे होगे सबके एरिया कितने के दिए हुए हैं। उसके बाद बात की जाए अब सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? भारत की जनसंख्या सबको पता होगा 121 करोड़, ठीक। 2011 के, देखो यहाँ पर ध्यान रखना, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी होगी? 121 करोड़, जो विश्व की जनसंख्या का कितना है? 17.5%। यानी देखो अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ हम लोग 2.4 शेयर कर रहे हैं, और जनसंख्या की बात की जाए तो 17.5%। यानी अगर 100 लोग में 100 लोगों में इकट्ठा करके देखा जाए तो 17 से 18 आदमी सिर्फ और सिर्फ इंडिया का होगा, इतनी पॉपुलेशन है। बट ये क्या है? 2011 की जनगणना के अनुसार। क्वेश्चन अगर ये पूछे 2011 के सेंसस या जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है तो क्या बोलोगे? 121 करोड़। लेकिन तुम लोग को पता होना चाहिए कि हर 10 साल में जनगणना होती है, अपडेट किया जाता है। यानी अब इसको 10 साल जोड़ते हैं तो कितना हो जाता है? 2021। यानी 2021 में यहाँ पर इंडिया में फिर से जनगणना होनी थी, बट ड्यू टू कोविड यहाँ पर ऐसा नहीं हो सका और आज तक ये हो ही नहीं पा रहा है। इस पर अभी चर्चा चल रही है कि वहाँ पर सेंसस मतलब कब कराया जाएगा। फिलहाल अब ऐसा तो है नहीं कि पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही संस्था निकालती हो सेंसस। पूरी दुनिया पर जो यूएन है, जिसको बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ, यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, वो भी नज़र रखती है। यानी उसने कहा है कि 2011 के अनुसार भारत की जो जनसंख्या है वो 140 करोड़ 76 लाख हो गई। आपने सुना होगा, कहीं ना कहीं देखा होगा कि भारत की जनसंख्या चीन से भी आगे हो गई है, तो वही चीज़ है, ठीक। तो वाकई में भारत की जनसंख्या क्या हो गई है? 140 करोड़ हो गई है। देखो यहाँ पर 10 साल पहले 121 करोड़ थी और लगभग लगभग देखा जाए 20 करोड़ जनसंख्या बढ़ गई है। और चाइना की कितनी है 2021 के अकॉर्डिंग? 140 करोड़ 24 लाख। यानी हम लोग ने चाइना को भी जनसंख्या में पिछाड़ पिछाड़ दिया है। यानी पूरी दुनिया की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड जो कंट्री होगी, यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जनसंख्या वाला देश कौन सा? अपना भारत है। अब ये किसके अकॉर्डिंग है? ये भारत की जनसंख्या नहीं, यानी ऑफिशियल हम लोग ने नहीं कहा है। ये किसने कहा है? ये सोर्स दे रहा है World Bank, US Census Bureau, इन दोनों संस्था ने मिलकर ये निकाला है, ठीक, कि भारत की जनसंख्या अब चीन से भी ज़्यादा हो गई, ठीक। तो ये देखो लिखा हुआ है not from official census of India, मतलब इंडिया का जो आधिकारिक जनगणना की रिपोर्ट है उससे नहीं लिया गया है, ठीक। तो क्वेश्चन अगर ये पूछे कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का भारत की जनगणना कितनी है तो 121, और अगर ये पूछा जाए कि 2021 के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है तो क्या हो जाएगा? 140 करोड़, यानी पहले नंबर पर।
तो रखते हैं फिलहाल इतना ही पार्ट वन तक, है ना, क्योंकि वीडियो अच्छी खासी लंबी हो चुकी है कि वीडियो स्टार्टिंग है, मतलब पहला पार्ट है तो सात से दस मिनट तक निपटा देंगे, लेकिन थोड़ा लंबा हो चुका है तो उसको यहीं तक रखते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आई होगी और कमेंट करके जरूर बताना कि इसमें क्या सही लगा क्या नहीं लगा, और जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं उसको उसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उससे तुम लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। बाकी कल देखेंगे हम लोग या नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम लोग कि अक्षांशीय विस्तार का प्रभाव और देशांतरीय विस्तार का प्रभाव क्या होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।